बचपन से हमें ये सिखाया और बताया जाता है, कि हमें दूसरों से अच्छा व्यभार करना चाहिए, दूसरों को रिस्पेक्ट और प्यार देना चाहिए, तभी लोग हमें पसंद करेंगे और अपनाएंगे, पर हमें कोई ये क्यू नहीं सिखाता, कि हमें खुद को भी तो पसंद करना चाहिए, खुद से भी तो प्यार करना चाहिए नमस्कार दोस्तों, self love क्या है? self love यानि खुद से प्यार करना, खुद का सम्मान करना और खुद को स्वीकार करना होता है ठीक वैसे ही जैसे हम अपने जीवन में कुछ खास लोगों का करते हैं, दूसरों को प्यार और सम्मान देते हैं, वैसे ही खुद को प्यार और सम्मान देना ही सेल्फ लव है। अब तक हम किसी और इंसान से एक्सपेक्ट करते थे, कि कोई आएगा, आपको फोन करेगा, कि आप कैसे हैं, क्या हुआ है आपको, वो आपकी मदद करेगा, आपको उस परिस्थिती से बाहर निकालेगा, वो आपको प्यार और सम्मान देगा, जैसे आप उस इंसान से आशा रखते हैं, अब ठीक यही भूमी का, जब हम सल्फ लव में निभाते हैं, तो हम अपने जीवन में खुद वो इंसान बनते हैं, जो हमारी मदद करेगा, अब हम इस दुनिया से हर तरह की आशा तोड़ देते हैं, यकीन मानिए, सल्फ लव प्यार का एक ऐसा रूप है, जि हम mentally और emotionally strong और relaxed और खुश महसूस करते हैं, जब हम खुद से प्यार करते हैं, तो ये दुनिया हम से प्यार करती है, जब हम किसी भी कारण से दुखी हो जाते हैं, या depression से गुजर रहे होते हैं, तो ये एक treatment की तरह काम करता है, सल्फ लव हमें हमारी मुश्किल परिस्थिति से बाहर निकलने में मदद करता है, अगर हम ये उमीद करते हैं कि लोग हम से प्यार करें, लोग हमारा सम्मान करें, तो पहले हमें खुद को प्यार करना होगा, खुद का सम्मान करना होगा, क्यूंकि हम वही अपने जीवन में आकरशित करते हैं, जो हम खुद बनते हैं, इसके कई कारण हो सकते हैं, खुद को अन्य लोगों के मुकाबले कमतर समझना, नेगेटिव समझना आजकल बहुत आम बात हो चुकी है, अगर कोई खुद को प्यार भी करता है, तो दुनिया उसे सेलफिश कहकर जज करती है, पर ये किसी भी माइने से सही नहीं है, हम हमेशा अपनी तुलना दूसरे लोगों से करते हैं, उसके बाल अच्छे है, वो पढ़ाई में अच्छा है, वो सुन्दर दिखती है, पर मैं नहीं, वो अच्छा बोलता है, पर मैं नहीं, वो अच्छे कपड़े पहनती है, पर मेरे पास तो हैं ही नहीं, आदी-आदी अनेकों प पहले तो बहतर बनने की और जब फिर भी वो संतुष्ट नहीं होता तो बहतरीन बनने की होड में वो अपनी ओरिजिनालिटी अपनी पहचान खो देता है और यही उन्हें खुद को ना पसंद करने की वजह बनता है सल्फ लव में एक और चीज बाधा बनती है और वो है बचपन में बीती हमारे साथ घटनाएं हमारी परवरिश अगर किसी को बचपन में प्यार और प्रोचसाहन मिला हो तो वो बच्चा खुद को काबिल समझता है वो खुद को पसंद करता है और दूसरों के प्यार के लायक भी समझता है अगर उसे हर चोटे बड़े अचीवमेंट्स या काम पर सराहा जाता है तो उसके अंदर आत्म विश्वास बनता है जो धीरे धीरे उसके सल्फ लव का एक मजबूत आधार बनकर तयार होता है पर अगर किसी बच्चे को बच्पन में उतना प्यार ना मिले औ और दूसरों से केवल डाट, भटकार, मार और उसकी हर चोटी से चोटी गलतियों पर दूसरों से उसके तुलना की जाए तो वो बच्चा भी खुद से नफरत करने लगता है उसके मन में नकारात्मकता घर कर लेती है और वो उसे इस कदर जकड लेती है कि बड़ा होने के बाद अगर उसे प्यार भी मिले तो वो अवचेतन रूप से यही समझता है कि वो इसके लायक है ही नहीं जीवन में हो रही बुरी घटनाए भी एक और कारण हो सकती है जब हम सल्फ लव को अपने जीवन में निरर्थक समझने लगते हैं किशोरा वस्था में हम अपनी पर पर्सनालिटी पर सवाल खड़े करने लगते हैं हमें चड़ाने लगते हैं तो इसका भी कहीं न कहीं हमारे मन मस्तिश्क पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है हमारे साथ जब बार बार बुरा होता चला जाता है तब हम ये सोचने लगते हैं कि हम अच्छे नहीं है हमा पतने बतानी जरूरी थी ताकि आप समझ पाएं कि वो कौन से कारण थे, जिन से आप अब तक खुद की तरफ कभी ध्यान ही नहीं दे पाए थे, खुद को प्यार नहीं कर पाए थे, पर अच्छी बात ये है कि हम अपनी इस मेंटालिटी को बदल सकते हैं, चाहे हालात कैसे अभी हो, इस वक्त बेशक हम कितने ही चुनाती पूर्ण समय से गुजर रहे हो, हर स्थिती ठीक हो जाती है, विश्वास कीजिए, कुदरत कोई भी चीज ऐसे व्यर्थ नहीं बनाती, इसकी हर एक चीज एक अनमोल देन है, हम इनसान भी इस सुन्दर प्रकृती की अनमोल हम बहुत खास हैं, इसलिए खुद से प्रेम करें, क्योंकि जब हम खुद से प्यार करेंगे, तभी हम ईश्वर की बनाई इस रजना का सम्मान प्रकट कर पाएंगे, अपना नजरिया बदल कर हम खुद से प्यार करना सीख जाएंगे. अब खुद से प्यार करें कैसे? जैसे इस दुनिया को रौशन करने से पहले दिये का खुद रौशन होना जरूरी है, उसी तरह दूसरों का प्यार और सम्मान पाने के लिए पहले खुद को प्यार और सम्मान से भरना जरूरी है. Self Love बहुत आसान है जी हाँ, बस जो फिक्र अब तक आप अपने जीवन में उन लोगों की करते आये थे जिनकी आपकी जिंदगी में एक खास जगह है अब आप ये फिक्र खुद की करेंगे खुद का ध्यान रखेंगे खुद से पूछेंगे क्या तुमने खाना खाया खुद को माफ करेंगे, accept करेंगे दोस्तों, when you love yourself, the world loves you more आप कई तरीकों से खुद को प्यार दे सकते हैं आईए कुछ important तरीकों के बारे में बात करते हैं जिन में सबसे पहला तरीका है खुद की कमियों और खुबियों को जाने ये बहुत जरूरी है हर इंसान, चाहे वो जिस भी स्वभाव का हो उसमें कुछ खुबियां और कमियां तो होती ही है अपनी कमजोरियों को स्विकार करने में कोई बुराई नहीं है इसका अर्थ ये नहीं है कि मैं जैसा हूँ वैसा ही अच्छा हूँ और हम अपनी कमियों का घमंड करने लगें नहीं, अपनी कमियों को जान कर उसका काम करके आप खुद का ही बेटर वर्जन बन सकते हैं इसी तरह हर इंसान में बहुत सारी अच्छी खूबियां भी होती हैं आप में भी हैं इस पर भी काम करें और अपनी काबिलियत को और निखारें इससे आपका आत्मविश्वास और बढ़ेगा और आप और ज्यादा ग्रो कर पाएंगे पॉजिटिव रह पाएंगे सेल्फ लव का दूसरा तरीका है खुद को अपने अतीत की गलतियों से बाहर निकालें और आगे बढ़ें दोस्तों हर इंसान के अतीत में कुछ ऐसी यादों का पिटारा जरूर होता है जिसे याद कर वो इंसान बार-बार दुखी और परेशान हो जाता है शायद इसमें उसके साथ कुछ बुरा घटा हो सकता है कई लोग इस अतीत के इन दुखों में इस कदर उलज जाते हैं कि वो अपने आज को भी भूल जाते हैं और सेल्फ लफ तो दूर वो पूरी तरह से खुद को अतीत में जोंक कर खो देते हैं सेल्फ लफ आपको इनहीं समवेदन शील यादों से बाहर निकलने में मदद करता है इसके लिए पहले तो अतीत की उस घटना को स्वीकार कर लें जो हो गया सो हो गया उसे आप बदल नहीं सकते ये सोच कर आगे बढ़ें गलती इनसानों से ही होती हैं जिसने आपके साथ गलत किया वो भी एक इनसान है और अगर आप से कुछ गलत हुआ तो आप भी माफ कीजिए खुद को भी और उन्हें भी आपका कल आपके हाथों में है इसलिए खुद को अतीत के दुखों में मड़ दुबाईए आज में जीना सीखिए और एक नई शुरुआत कीजिए हम सब आपके साथ हैं खुद से प्यार करने का ये भी एक बड़ा तरीका है सेल्फ लव का तीसरा तरीका है उन लोगों से दूरी बनाईए जो आपको नीचा दिखाते हैं खुद के लिए कदम उठाईए हमें हमेशा एक अच्छी संगती का चुनाव करना चाहिए अगर आपके दोस्त या कलीग्स आपको हमेशा बुरा बोलते हैं और आपको किसी लायक नहीं समझते तो आप भी कहीं न कहीं खुद को धीरे-धीरे ऐसा समझने लग जाएंगे लेकिन इसके विपरीत अगर कोई आपको प्रोथ साहित करता है आप में पॉजिटिविटी भरता है तो आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और इससे खुद के प्रती आपका प्यार बढ़ेगा खुद को बुरे यानि टॉक्सिक लोगों से बचाएं और खुद को अच्छे लोगों के ग्रुप से जोड़े क्यूंकि जब आप प्यार करते हैं तो आप अपने प्यार में नकारात्मक्ता की हर छाप को मिटा देते हैं अब जब ये प्यार खुद से है तो हम पीछे कैसे हट सकते हैं सल्फ लव का चौथा तरीका है अपना ध्यान रखना टेक क्यर ओफ योर्सल्फ जब हम किसी को खुश करने के लिए अच्छे से तयार होते हैं तो खुद के लिए भी तो कभी तयार हो ही सकते हैं लेकिन तस्वीरीं तो कुछ और ही बताती हैं जब कोई नहीं होता तो हम अपना बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखते खुद की केर ही नहीं करते ध्यान रखें, पॉश्टिक और सेहत मंद खाना खाएं, खुद को साफ सुथरा और अच्छे से ड्रेस अप करें, जिससे आप अच्छा और कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे, और इससे आपका मूड भी अच्छा रहेगा, ड्रेस अप करने का मतलब ये नहीं कि घर पर भी कि हमें साफ और आराम दायक कपड़े पहनने चाहिए, और जब बाहर जाएं, तो अपने पसंदीदा कपड़े पहने, जैसे स्टाइल आपको अच्छे लगती है, क्यूंकि आप कॉन्फिडेंट तभी महसूस करते हैं, जब आप अपने दिल की करते हैं, साथ ही साथ कुछ एक्सराइज करना, मेडिटेशन और प्रणायाम करने से भी आपके शरीर में फूर्ती, आत्म विश्वास और सकारात्मक्ता आती है, जिससे आपको अच्छा महसूस होगा, अच्छी और पॉजिटिव बातें बोलें, अफर्मेशन्स को धोराएं, जो आपके सेल्फ होगा, या मैं इस लायक ही नहीं, या मैं इतनी सुन्दर ही नहीं हूँ, और यही बातें हमें कमजोर भी बनाती रहती हैं, और हमें डराती भी हैं, इसलिए नेगेटिव सेल्फ टॉक की आदत को आज ही छोड़ दीजिए, विश्वास कीजिए, आप सब कुछ कर सकते हैं, जब आप ये विश्वास भर कर लेते हैं, तो आप अपने आप में अपने हर सपने को पूरा करने की काबिलियत पा लेते हैं, हमारे जीवन में जो ठीक नहीं चल रहा है, उसी पर ध्यान देते रहना, ये हम इंसानों की बुरी आदत हैं, लेकिन सब दिन एक जैसे नहीं हो लेकिन ऐसा कभी नहीं होता कि आपके जीवन में बस बुरी ही चीज़े हो, हर किसी के जीवन में कुछ न कुछ अच्छा तो होता ही है, बस हमें अपने नजर्ये को बदलने की देरी है, उस तरफ ध्यान दीजिए जो अच्छी चीज़ें अभी आपके साथ हैं, उनसे खु हम दूसरी इच्छा बना लेते हैं, ऐसे में इस बात की क्या गैरेंटी है कि अभी आपके पास जितना है, उससे ज्यादा आपको मिल भी जाए, तो आपकी इच्छा नहीं बढ़ेगी, इसलिए जो आपके पास है, पहले उससे खुश होना सेखिए, क्योंकि जितना आपके पास है, शायद उतना पाना भी किसी का सपना है, इसलिए हर छोटी से छोटी खुशी के लिए इश्वर का और इस प्रकृती का धन्यवाद कीजिए, क्योंकि आप जितना धन्यवाद करेंगे, अपनी खुशियों को आप उतना ही मल्टिप्लाई करेंगे, सेल्फ लव की आखरी टिप है, खुद की आलोचना या बुराई ना करें, बल्कि खुद को एप्रिशेट करें, एक सबसे बड़ी गल्ती जो हम अकसर करते हैं, वो है खुद की आलोचना करते रहना, हसी मजाक में भी कई बार हम खुद के लिए बहुत नेगिटिव बोल जाते हैं, लेकिन आपको पता भी नहीं चलता कि आपकी द्वारा बोली गई बात का आपके जीवन पर क्या असर पड़ सकता है, जब इसी आलोचना में अन्ये लोग भी शामिल हो जाते हैं, तब आपको अच्छा नहीं लगता और यही हमें खुद से प्यार करने नहीं देता, जब हम बार-बार खुद की आलोचना करते हैं, तब हम अपनी नजरों में खुद की एक गलत चवी बना लेते हैं, इसी लिए हम अपने आपको ना पसंद करने लगत कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता, खुद की गलतियों से सीखें, पर बार-बार खुद को दोश ना दें, एक और जरूरी बात, ना कहना सीखें, क्यूंकि कई बार जब आपकी अच्छाई का फाइदा उठाया जाता है, सिर्फ इसलिए कि आप उनके काम को करने के लि Learn to say no politely, यानि कुछ इस तरह मना करें कि सामने वाले को बुरा भी ना लगे और आप मना भी कर दें, जितना आप से हो सकता है, उतने ही कार्यभार के जिम्मेदारी लें, आज ही लिखें आप में कौन-कौन सी अच्छाईया हैं और खुद को अपनी अच्छाईया याद दि इवन में कई लोग और रिष्टे आते और जाते हैं, लेकिन जो हमारे साथ पूरी जिंदगी रहता है, वो है हमारे साथ हम खुद, जब से आप इस धर्दी पर आए हैं और जब दक आप हैं और रहेंगे, आपके साथ आप हमेशा खुद को जरूर पाएंगे, इसलिए इसलिए खुद को हर परिस्थिती में स्वीकार भी, एक ही तो जिंदगी मिली है, इसे प्यार और खुशी से जिए, खुद ही प्यार बने और फिर आपकी ओर प्यार और खुशियां ऐसे खिंची चली आएंगी, जैसे मैगनेट की तरफ लोहा खिंचा चला आता है, लव य गड्लेस यू, नमस्कार